Hindustan horses Dangal YouTube channel एवं फेसबुक पेज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कुलशेखर दुबे और आज मैं एक नया घोड़ा का वीडियो लेकर आया हूं। ये घोड़ा नियाजीपुर बक्सर बिहार में जो 26 अक्टूबर और 27 अक्टूबर दोनों दिन रेस रखा गया है, उस रेस का यह घोड़ा तैयारी कर रहा है। इस घोड़े का नाम है पतंग, पतंग रखा गया है। और इस घोड़े की मैं डिटेल्स की बात करूं तो अभी जो घोड़ा स्क्रीन पर आप सभी को दिख रहा है, अभी कुछ भी घोड़ा नहीं चल रहा है, बहुत ही मामूली चल रहा है। लेकिन जो ये घोड़ा है काफ़ी शानदार जानदार घोड़ा है। लगभग छत्तीस सैंतीस का पावर ये घोड़ा बता रहा था जब उत्तर प्रदेश से बिहार में आया हुआ था। मैं बात कर रहा हूँ इस घोड़े के उत्तर प्रदेश से बिहार के लाने में, बिहार में लाने वाले पिंटू सिंह मुखिया जी अमसारी डुमराव बक्सर बिहार के हैं और काफ़ी शानदार चालों में घोड़ा चल रहा था। लेकिन समय बीतता गया और जो ऊपर वाले का मंजूर होता है वही होता है। समय के साथ इस घोड़े का पेट खराब हो गया और घोड़ा बहुत ही दुबला हो गया, बहुत ही कमज़ोर हो गया। मुखिया जी ने आगे इस इस घोड़े को किसी को दे दिया और घूमते हुए घोड़ा रामबली सिंह जी घोड़हरा बलिया उत्तर प्रदेश में पहुंचा, जो इस घोड़े के अब मालिक हैं, और उनके यहाँ जाकर इसका पेट सही हुआ। और अभी आप सभी लोग देख रहे हैं कि घोड़ा शरीर से तंदुरुस्त हो गया है और अभी शुरुआत की प्रैक्टिस है इस घोड़े की। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी घोड़ा अभी अपने मामूली चालों में चल रहा है। जैसे जैसे प्रैक्टिस होती जाएगी घोड़ा अपना पावर ज़रूर दिखाएगा। अब देखना यह है कि कब तक दिखाता है। इस घोड़े पर सवारी करें सवार अंजनी सिंह। तो आप सभी लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। इस घोड़े की पैरबाजी आप सभी को कैसी लग रही है आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। जो लोग हमसे नहीं जुड़े हैं Hindustan horses Dangal YouTube channel Facebook page से जुड़ने के लिए चैनल को subscribe कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए, like कीजिए और भी लोगों से like और फॉलो करवाते रहिए। कल चितवाड़ा गांव 22 अक्टूबर का रेस है, मैं वीडियो देने की कोशिश करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।